नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं रेलवे में न्यू रिक्वायरमेंट एलपी व टेक्नीशियन की जो रिक्वायरमेंट प्रोसेसिंग है उसके बारे में। वह हम इस वीडियो में देखेंगे Medical Test के बारे में और Age limit के बारे में चर्चा करेंगे। तो जो साथी इस चैनल पर नए हैं या आज ही जुड़े हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, वह बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि रेलवे से संबंधित पल पल की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक बार लाइक ज़रूर करना। तो हम आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं यहाँ पे आपका पॉइंट दिया हुआ है Recruitment process। हम चर्चा करेंगे ALP टेक्नीशियन की क्या रिक्वायरमेंट हो, क्या प्रोसेसिंग रहती है। तो इसमें पहला पॉइंट आपको दिया गया है ओनली सिंगल ऑनलाइन एप्लीकेशन, मतलब अगर आप एलपी और टेक्नीशियन का फॉर्म फिल करते हो तो केवल सिंगल आपको एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा। आगे इसमें दिया गया है the inter requirement processing shall involve first stage, मतलब ये आपका इसमें होता है एक तो फर्स्ट स्टेज जिसको सी बी टी वन कहा जाता है, सेकंड स्टेज सी बी टी टू, इसमें दो पार्ट होते हैं आपके, ए पार्ट और बी पार्ट, सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। कंप्यूटर बेसिक एप्टीट्यूड टेस्ट जिसे हम साइको टेस्ट कहते हैं, उसके बाद आपका होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो देखिए साथियों, हम आगे चलते हैं हमारे फर्स्ट स्टेज पे, या आगे हम फर्स्ट स्टेज पे सी बी टी वन, ये इसमें देखो आपके दिया गया है कॉमन फॉर एलपी और टेक्नीशियन, मतलब जो दोनों पोस्ट है असिस्टेंट लोको पायलट व टेक्नीशियन दोनों के लिए ये जो सी बी टी वन है वो कॉमन रहेगा। हम बात करें इस सी बी टी वन के लिए जो टाइम रहेगा वो रहेगा साठ मिनट का और नंबर ऑफ क्वेश्चन टोटल होंगे पचहत्तर, मतलब सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपके रहेंगे। Minimum percentage of mark eligibility in various categories, यह आपके जो पासिंग मार्क्स दिया गया कि रेलवे में एलपी व टेक्नीशियन के मिनिमम इतने परसेंटेज मार्क तो होने ही चाहिए सी बी टी वन में। तो ये आपको दिया हुआ रहा यू आर का चालीस, ओ बी सी का तीस परसेंट, एस सी का तीस परसेंट और एस टी का ट्वेंटी फाइव परसेंट ये आपके दिया हुआ है। और इसमें यह भी दिया गया है कि पी डब्ल्यू डी जो कैंडिडेट होते हैं उनके लिए दो परसेंट एक्स्ट्रा आपके यहाँ पे छूट रखी गई है। ये हो गया आपका सी बी टी वन। हम देखते हैं सी बी टी वन में क्या-क्या syllabas होता है और कौन से सब्जेक्ट के लिए कितने नंबर या कितने क्वेश्चन होते हैं। तो हम आगे बढ़ेंगे। यह आपके दिया हुआ रहा सी बी टी वन। तो दो देखिए दोस्तों, सी बी टी वन में सब्जेक्ट में हम देखते हैं मैथ, जिसके आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन आते हैं कितने, बीस, और टोटल जो टाइम आपको मैंने पहले ही बताया था साठ मिनट। हम बात करें रीजनिंग, तो ये रहा आपका रीजनिंग जिसमें क्वेश्चन आते हैं आपके ट्वेंटी फाइव, मतलब पच्चीस क्वेश्चन आएँगे। जनरल साइंस ये रहा आपके, इसमें बीस क्वेश्चन आएँगे। आगे देखते हैं यह आपके general awareness on current affair, मतलब आपके करंट अफेयर और जीके का जो पार्ट दिया गया है सी बी टी वन में वो कितने दस नंबर का रहेगा या दस क्वेश्चन इसमें रहेंगे। और टोटल ऑफ क्वेश्चन आपके हो गए सेवेंटी फाइव, जिनके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं।
हम देखते हैं इसमें मैथ में क्या क्या सिलेबस रहता है। ये आपके सामने रहा मैथमेटिक्स, इसमें नंबर सिस्टम, बोर्ड मास, डेसिमल्स, या आपके L C M, S C F और परसेंटेज, अनुपात, समानुपात, ये आपको पूरा दिया हुआ है। टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन रहेंगे और इसमें आपके ये भी दिया गया है age calculation, calendar, clock, five and cistern, ये पूरा आपको दिया गया है। ये हम देखते हैं आगे, आगे की ओर बढ़ते हैं वीडियो में। तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के जो क्वेश्चन होंगे, जिसमें हमने अभी ऊपर देखा था, ये कितने नंबर का था, 25 नंबर का, 25 क्वेश्चन थे इसके। इसके बारे में ये आपके दिया हुआ रहा पूरा अल्फ़ाबेट, नंबर सीरीज, कोडिंग वगैरह, डिकोडिंग वगैरह, डायरेक्शन स्टेटमेंट पूरा आपको दिया गया है। ब्लड रिलेशन जो भी क्वेश्चन आएंगे ये आपके दिए हुए रहे। तो ये आपका हो गया रीजनिंग। आगे हम देखते हैं जनरल साइंस, ये आपके general science. The syllabus under this shall cover physics, chemistry and life science of tenth standard, मतलब ये टेंथ स्टैंडर्ड लेवल की आपको सी बी टी वन में साइंस दी जाएगी। तो हम जो टेंथ की बुक होती है उसके माध्यम से पढ़ाई कर सकते हैं। अगला आपका डी करंट अफेयर, इसमें ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी दे दी, स्पोर्ट दे दिया, कल्चर दे दिया, या आपकी पूरी पॉलिटिक वगैरह सब कुछ दे दिया, तो ये हो गया आपका साइंस। आगे बढ़ते हैं हम सेकेंड स्टेज। सेकेंड स्टेज में या आपको देखना है, सेकेंड स्टेज में पंद्रह गुना पास किया जाएगा। कितना गुना पास किया जाएगा अभ्यर्थियों को? पंद्रह गुना पास किया जाएगा। किसके लिए? एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए। तो हम देखते हैं सेकेंड स्टेज, इसमें टोटल जो टाइम दिया गया है वो आपके दिया गया है दो घंटा तीस मिनट। इसमें दो पार्ट रहेंगे, पार्ट ए और पार्ट बी, जिसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो हम देखते हैं पार्ट ए। पार्ट ए में आपका टाइम दिया गया नब्बे मिनट और नंबर ऑफ क्वेश्चन दिए गए हैं सौ क्वेश्चन। तो दोस्तों एल पी व टेक्नीशियन की जो भी कट ऑफ या मेरिट लिस्ट बनती है वो सी बी टी टू है जो उसके फर्स्ट पार्ट से, और जो एप्टीट्यूड टेस्ट है एल पी के लिए वहाँ से आपकी कट ऑफ बनेगी। तो ये आपके हो गया सी बी टी टू। हम देखते हैं सी बी टी टू में वही आपके पासिंग मार्क्स दिए गए हैं, लेकिन इसमें आपको पंद्रह टाइम दिया गया, मतलब कि पंद्रह गुना ही पास किया जाएगा। किसके लिए? एल पी के लिए, एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए। हम देखते हैं मिनिमम परसेंटेज आपका वही सिस्टम है, यू आर चालीस, ओ बी सी तीस, एस सी तीस और एस टी पच्चीस। हम देखेंगे यहाँ पे मैथमेटिक्स कि मैथ है उसके कितने क्वेश्चन आते हैं और क्या-क्या सिलेबस रहता है। तो ये आपके मैथमेटिक्स दिया हुआ रहा। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके रहेंगे ट्वेंटी फाइव और ये आपके सिलेबस है वो सेम सिलेबस है। हम बात करें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की, क्वेश्चन आपके रहेंगे इसमें पच्चीस, सिलेबस है वो आपका सेम सिलेबस रहेगा। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, जो आपके साइंस तो है ही, प्लस इसमें इंजीनियरिंग ड्राइंग और जो आपके आईटीआई में होती है works of calculation and science, जो आपकी मैथ की जो बुक है आईटीआई की, उससे भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल नंबर देखो सीबीटी टू में आपके जहाँ से कट ऑफ बन रही है वहाँ पे मेन पार्ट यही है चालीस नंबर का। इस पार्ट पे आपको ध्यान देना है। मैं इसी चैनल के माध्यम से इस पार्ट की आपके क्लासेस स्टार्ट कर दूंगा।
तो हम देखेंगे आगे कि इसमें क्या-क्या सब्जेक्ट है। तो ये आपके आ गया टॉपिक जो दिए गए इंजीनियरिंग ड्राइंग के, प्रोजेक्शन, व्यू, ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट है, लाइंस है उसके बारे में, ज्योमेट्रिक्स है उसके बारे में, सिंबल है उसके बारे में, और यहाँ पे अगला दिया गया unit, measurement, mass, weight and density, work, power and energy, speed, speed का दिया गया है, हीट एंड टेम्परेचर दिया गया है, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी दी गई है, लीवर एंड सिंपल मशीन दी गई है। ये पूरा आपका उसमें वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस में मिल जाएगा। हम चर्चा करते हैं अगला डी पॉइंट, वही आपका जीके का पार्ट है जो 10 नंबर का आपके रखा गया, उसमें भी बोला गया क्या, current affair. Part B, part B में हम बात करें तो पार्ट बी है उसमें टोटल क्वेश्चन रहेंगे 75 और टाइम रहेगा 60। यहाँ पर आपको इससे कोई भी कट ऑफ नहीं बनेगा, ये इसको ट्रेड टेस्ट बोला जाता है। इसमें आपको केवल क्वालिफाई करना है, जिसमें आपको 35% लाना अनिवार्य होगा। कितना लाना है? 35% ये आपको लाना अनिवार्य होगा। और अलग-अलग डिपार्टमेंट के लिए अलग-अलग आपके ये ट्रेड टेस्ट रहेगा, जिसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे अगले वीडियो में। तो हम अगले वीडियो में एज की और ट्रेड टेस्ट में जो किस किस डिपार्टमेंट का कौन-कौन सा ट्रेड टेस्ट रहेगा, कौन-कौन सी पोस्ट के लिए रहेगा, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे इससे अगले वीडियो में।